नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं surgical instrument के बारे में। देखिए, बहुत सारा surgical instrument है जिसको कि हम लेकर आए हैं और इस आपको समझाने का वन बाय वन कोशिश करेंगे और आपको बताने का कोशिश करेंगे कि आखिर इसका यूजेस क्या है, किस काम में ये उपयोग होता है, कितने प्रकार के ये होते हैं। तो आइए वन बाय वन देखते हैं और आपको समझाने का कोशिश करते हैं। लास्ट तक बने रहेगा वीडियो को देखिएगा ताकि आपको बढ़िया से पूरा समझ में आ जाए। वैसे ये तेरह पेजों का पन्ना है, अगर आपको लेना हो ये PDF और अगर फ़ोटोकॉपी करवा के इसको पढ़ना हो तो नीचे दिया गया जो नंबर है उस पर कांटेक्ट कीजिएगा, उस पर व्हाट्सअप कीजिएगा कि I want to join this group, तो आपको ज्वाइन करवा दिएगा टेलीग्राम का ग्रुप जिस पर सारे लेक्चर का PDF अवेलेबल हो दोस्तों, जिसका चार्जेस 499 है, life time access है, फिर दोबारा कभी पैसा नहीं लगेगा, फिर सारे लेक्चर का PDF आपको मिलता रहेगा उस पर। तो आइए वन बाई वन स्टार्ट करते हैं और आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि कैसे इसको यूज़ किया जाता है। फर्स्ट है केली रिट्रैक्टर। इसका जो यूजेस है वाउंड एक्सपोजर का काम करता है, मतलब कि फैलाने का काम करता है। किसी प्रकार का अगर सीजर लगा हुआ है और उसको खींचना हो तो उसके लिए इस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है। इसका साइज अलग-अलग होता है, जैसे 40 इंटू फिफ्टी एम एम है, वही thirty seven into thirty eight M M है, वही twenty one into twenty two M M है, वही thirty seven into thirty eight M M है। तो ऐसा कुछ हो सकता है, अलग-अलग शेप का हो सकता है। अब नेक्स्ट जो है कजरनी रिट्रैक्टर है। इसका जो यूजेस है ये भी उसी काम को आता है, स्किन को इंसीजन के ड्यूरिंग खींचने का, मतलब कि लैप्रोटॉमी हो गया हो गया है या फिर हर्निया का ऑपरेशन है या फिर स्किन को खींचना हो तो उसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट जो है डिवर्स रिट्रैक्टर। वैसे इन चीज़ों को आप पढ़िएगा तो ज़्यादा समझ में आएगा, ये बहुत ही अच्छा से लिखा हुआ है। हम उसको नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो उसमें थोड़ा सा आपको मैनेज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए हम सिर्फ समझाने का कोशिश कर रहे हैं इसमें। नेक्स्ट है डिवर्स रिट्रैक्टर, जिसका यूजेज जो है किसी प्रकार का मूवमेंट, किसी प्रकार के आ, सर्जरी में मूवमेंट करना हो ऑर्गन को, जैसे कि आप देखते हैं सर्जरी जब होता है तो आ, बेबी को अगर मूव करवाना हो तो ये डायरेक्ट इसी से ऐसे पलट दिया जाता है, तो इसका भी यूज़ हो सकता है, इस तरह से उठाया जा सकता है, ऐसा इसका यूजेज होता है। जैसे कि गैस्ट्रोटॉमी या फिर कोलेसिस्टेक्टॉमी या फिर किडनी जैसे ऑपरेशन में इसका यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट जो है लैंगबेंच रिट्रैक्टर, जिसका यूजेज जो है आ, मतलब कि मूवमेंट के लिए इसका क्या किया जाता है, मतलब कि इधर से उधर टिश्यू को विजुअलाइजेशन करने के लिए इसका किया जाता है। बहुत अच्छा काम करता है ये। तो यहाँ पे हिंदी भी है, इसका पढ़ लीजिएगा, इंग्लिश भी है, अगर आप जिस लैंग्वेज में कंफर्टेबल हैं तो उसमें पढ़ सकते हैं आप। नेक्स्ट जो है आर्मी नेवी रिट्रैक्टर। अब आपको लग रहा होगा कि ये आर्मी नेवी क्या होता है, तो ऐसा नहीं है, ये आर्मी नेवी नहीं है। यहाँ पे ये इक्विपमेंट का नाम है, मतलब औजार है, इंस्ट्रूमेंट का नाम है, जिसका यूजेज जो होता है जैसे कि रिजेक्टिंग स्मॉल सुपरफिशियल इंसीजन में इसका यूज़ किया जाता है। जहां नरम ऊतक या अंग को वापस लाने की आवश्यकता होती है वहां पे इसका यूज़ किया जाता है। अब आते हैं next Senn retractor. Senn retractor का इसका भी यूजेज जो है किसी प्रकार को वापस लाना हो, टिश्यू को खींचना हो तो उसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। इस इंस्ट्रूमेंट का बहुत अच्छा यूजेज है। जैसे कि वाउंड हो गया या फिर किसी प्रकार का कटहल लगा हुआ है तो उसमें यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट जो है मॉरिस रिट्रैक्टर। मॉरिस रिट्रैक्टर का यूजेज जो है किसी प्रकार का अगर सर्जरी है उसको चौड़ा करना हो तो सर्जरी को खींचने के लिए, उसके वॉल को, दीवार को खींचने के लिए, मसल्स को चौड़ा करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। बहुत अच्छा यूजेज है इसका भी। नेक्स्ट है हैरिंगटन रिट्रैक्टर। इसका भी यूज़ जो है वो किसी प्रकार का अगर आपको ऊतकों को पीछे की ओर खींचना है या फिर रोकना है तो उसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसका बहुत सारा यूजेज होता है, जैसे कि आपको एब्डोमिनल ऑर्गन में या फिर किसी प्रकार का कोलेसिस्टेक्टॉमी जो होता है, हिस्टेक्टॉमी जैसे समस्याओं में इसमें यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट जो है सेल्फ रिट्रैक्टर। इसका जो यूजेज है वो किसी चीरे या घाव को खुला रखने के लिए इस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट जो है वो यूरेथ्रल डायलेटर है, जिसका यूजेज जो है मूत्र मार्ग को फैलाने और सिस्टेक्टॉमी के लिए इसका उपयोग किया जाता है। बहुत अच्छा काम करता है ये, जैसे use for the dilation of the urethral इसमें यूज़ किया जाता है। अब जो नेक्स्ट है राइट एंगल क्लोन क्लैंप, जिसका यूजेज जो है ऊतकों को जकड़ने के लिए, पकड़ने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। बहुत अच्छा काम है इसका। अब नेक्स्ट जो है इसका नाम है कोलेसिस्टेक्टॉमी फोर्सेप, जिसका यूज़ है किसी चीज़ को पकड़ना हो, जैसे सिस्टिक डक्ट है, ये चपकाने वाला काम करता है। देख रहे हैं ऐसा ऐसा बना रहता है इसमें, तो ये जो है ये एकदम सट जाता है। तो किसी प्रकार का अगर ब्लीडिंग हो रहा है, जैसे ये नस है, तो यहाँ पर अगर पकड़ के और ऐसे दाब देंगे दोनों तरफ से, तो यहाँ से इधर का ब्लड इधर रहेगा, इधर का ब्लड इधर रहेगा, तो कट लगाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। बहुत अच्छा इसका यूज़ है, तरह तरह का यूज़ है। तो किसी भी पर्पज़ से यूज़ कर सकते हैं पकड़ने के लिए। इंस्ट्रूमेंट है तो इसका किसी भी प्रकार से यूज़ कर सकते हैं अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग, तो ऐसा कुछ होता है। नेक्स्ट है सक्शन ट्यूब, जिसको बोलते हैं सक्शन ट्यूब विथ नोज़ल। इसका जो यूजेज है किसी प्रकार के सक्शन को सक्शन करना हो, जैसे कि हमारे गले में किसी प्रकार का म्यूकस व्यूकस या फिर कुछ भी फंस जाता है, तो ये जो है ये थूक उकाते रहता है और आदमी फेंक नहीं सकता, तो यहाँ से ये वैक्यूम बनाता है और ये खींचता है इधर की ओर, यहाँ से यहाँ खींचा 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 और खींच के खींच के यहाँ से फिर एक ट्यूब रहता है उसमें जमा कर देता है। ये सारा थूक हो गया, खखार हो गया, जो भी आपका जो सक्शन करने वाला पार्ट है उसको ये खींच लेता है, तो इसको सक्शन ट्यूब बोलते हैं। इसका बहुत अच्छा यूज़ है, बहुत काम करता है। अब आते हैं सर्जिकल ब्लेड के बारे में। सर्जिकल ब्लेड जो है बहुत सारा होता है, बहुत प्रकार का होता है। इसका यूज़ जो है इंसिजन के लिए, कट लगाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। वैसे यहाँ पे देख रहे हैं छः नंबर, दस नंबर, दस ए, ग्यारह, ग्यारह पी, बारह, चौदह, पंद्रह, पंद्रह ए, पंद्रह टी, सोलह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस ए, छब्बीस, सत्ताईस, ऐसा बहुत सारा होता है। जिस तरह का आपको सर्जरी करना हो उस तरह का ये ब्लेड फिट होता है। और इसका फिट करने का जो होता है इक्विपमेंट वो ये है। ये जो है इसी नाइफ हैंडल बोलते हैं, इसी में लगता है ये वाला, ये जो चीज़ है। और लगने के बाद फिर कट के लिए तैयार हो जाता है, कटिंग के लिए तैयार हो जाता है। वैसे स्टाइल बिना स्टाइल किए इंस्ट्रूमेंट का यूज़ नहीं करना चाहिए। हो सकता है इस पर तरह तरह का बैक्टीरिया बैठा हो और किसी ऑर्गन पे गया और उसको इन्फेक्टेड कर दिया हो, तो ऐसा कुछ होता है, बिना स्टाइल किए नहीं यूज़ किया जाता है ये सब चीज़ों को। अब आते हैं आई इंटेस्टाइन फोर्सेप। इसका जो यूजेज है, किसी प्रकार का अगर आपको ग्रेस्पिंग पकड़ना हो, इंटेस्टाइन टिश्यू या फिर स्पॉन्जेस, किसी प्रकार का चीज़ रब करना हो, आपको कुछ भी पकड़ना हो, देखना पकड़ने वाला शेप है इसमें, तो इसी के लिए इसका यूज़ किया जाता है पकड़ने के लिए। कैंची की तरह है, आराम से पकड़ भी सकते हैं, तो ऐसा कुछ होता है। वहाँ पे ये सारा चीज़ है, इसको पढ़ लीजिएगा, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। हम उसको नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो, तो हम उतना लंबा इसको करना नहीं चाहते हैं, शॉर्टेज में निकालना चाहते हैं ताकि आपको सिर्फ समझ में आए और इसको पढ़ के आप बढ़िया से समझ सकें। अब आते हैं लेंस टिश्यू फोर्सेप। इसका जो यूजेज है, किसी प्रकार को होल्ड करना हो तो उसके लिए इसका यूज़ करते हैं। तो अब नेक्स्ट जो है आर्टरी फोर्सेप, इसका जो यूजेज है वो सूचर को होल्ड करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, जैसे कि नीडल हो गया या फिर सूचर हो गया, तो ऐसे जो सूचर होता है और यहाँ पे इसको पकड़ लिया जाता है, पकड़ के सर्जरी किया जाता है, जैसे तैसे मार देता है सर्जरी सीधे, तब बोड़ा कैसे सिलाता है वैसा ही इसको भी पकड़ पकड़ के सिला जाता है। तो यहाँ पकड़ के यहाँ पे दबा के ऐसे, और ये वाला जो है इसको लॉक कर दिया जाता है। तो इसके लिए इसका इसका नाम इसका नाम आर्टरी फोर्सेप है, कैंची है, कैंची की तरह होता है, इसमें धार उर नहीं रहता, बस यही है। अब नेक्स्ट जो है स्पॉन्ज बाउल, ये आपको कटोरा की तरह देखना, ये भीख मांगने वाला कटोरा नहीं है, इसमें रखा जाता है किसी प्रकार का अगर आपको सर्जरी के दौरान स्पॉन्ज वगैरह है उसको रखने के लिए काम में आता है ये, ऐसा कुछ है। नेक्स्ट है किडनी ट्रे, इसका भी यूज़ बहुत सारे चीज़ों में यूज़ किया जाता है, जैसे कि कुछ होल्ड करना हो, रखना हो, या फिर medical वेस्टेज है जिसको रखना हो, तो इसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। किडनी शेप का ये होता है। अब नेक्स्ट जो है कैथेटर ट्रे, ये जो कैथेटर ट्रे है इसका यूज़ किसी प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है, कैथेटर है जो कि दिखाना का काम नहीं है, तो इसको इसमें लेके रख दिया जाता है ताकि जहाँ पे ले जाना हो वहाँ पे आराम से इसको पहुँचाया जाए और आराम से यूज़ किया जाए। इसमें बहुत सारा बैंडेज वगैरह जो भी इंस्ट्रूमेंट भी होता है इसमें, तो तरह तरह चीज़ों के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। एक समझिए कि बर्तन है, इसको रखने के लिए काम आता है। हम नेक्स्ट जो है dance cross action towel clamp, इसका जो यूजेज है वो किसी प्रकार का सर्जिकल डैम्पिंग के लिए, जैसे छोटे मोटे हड्डियों या फ्रैक्चर हो गया है उसको पकड़ने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, ऐसा कुछ काम है। अब नेक्स्ट जो है जोन्स टॉवेल क्लैंप, इसका जो यूजेस है ये भी वही काम करता है, किसी प्रकार का टॉवेल है या फिर सर्जिकल पकड़ने का काम करता है, पर्दों को खींचने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, बहुत सारे चीज़ों में इसका यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट है बैकआउस टॉवेल क्लैंप, इसका भी यूज़ वही है, fixed drapes to the skin, skin को पकड़ने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, बहुत अच्छा काम है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है जिसका उपयोग ऊतक पकड़ने के लिए या फिर पर्दे तौलिए जो भी है इसको पकड़ने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, पकड़ के खींचने के लिए, क्योंकि हाथ से नहीं खींच सकता ना, तो इसी के लिए इसका यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट जो है स्टेपलर रिमूवर, इसका यूज़ जो है किसी प्रकार का स्टेपलर जो देखें सर्जरी होता है तो स्टेपलर कर दिया जाता है, जैसे नीचे वाले अंगों में ज़्यादा होता है तो वहाँ पे ये इसको रिमूव करने के लिए स्टेपलर को, कैसे आप पिन उन देखें ना, पिन मारा जाता है कॉपी किताब में, वैसा ही पिन होता है, ये स्टेपलर है, और उसी को रिमूव करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, स्टेपलर रिमूवर के नाम से जाना जाता है। और ये स्टेपलर है जिसको कि सर्जरी के दौरान मार दिया जाता है स्टेपलर, ताकि वो जैसे पिन कैसे दोनों को सटा देता है कागज़ को, वैसा ही ये स्किन को सटा देता है, मतलब चमड़ी को सटा देता है, तो ऐसा कुछ होता है। नेक्स्ट है स्पॉन्ज होल्डिंग फोर्सेप, इसका जो यूजेज है तरह तरह का यूज़ में लिया जाता है। यहाँ पे रुआ डाल दिए, कॉटन डाल दिए और धर के शरीर पर रगड़ने के लिए, जैसे कि जहाँ पे सर्जरी होता है ना तो वहाँ पे पहले डाला जाता है बेटाडिन तो सॉल्यूशन, तो वहाँ पे ऐसे ऐसे रब करने के लिए इस, इस कैंची का यूज़ किया जाता है। पकड़ के हाथ से करेगा तो हाथ नहीं उठ जाएगा, तो इसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। बहुत अच्छा काम है। नेक्स्ट है नीडल होल्डर, इसका भी यूजेस वही है, नीडल को सुई को लगा सीने के लिए इसका यूज़ किया। और नेक्स्ट जो है ये प्रोक्टोस्कोप है, जिसका यूज़ होता है जैसे कि आप एनल का अगर ऑपरेशन हो रहा है तो वहाँ पे मसल्स को देखने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसका नाम प्रोक्टोस्कोप है। Inside the anal canal and lower part of rectum इसका यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट जो है चीटर फोर्सेप, इसका यूज़ जो टेढ़ा मेढ़ा देख रहे हैं इसका यूज़ तरह तरह के फॉर्मलिन सॉल्यूशन है या फिर किसी प्रकार का सॉल्यूशन है, वहाँ से निकालने के लिए, हटाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ये टेढ़ा मेढ़ा होता है कुछ, तो ऐसा होता है। नेक्स्ट जो है डायल इंटेस्टाइनल फोर्सेप, इसका यूज़ जो है पेट की सर्जरी में किया जाता है। तरह तरह का इंस्ट्रूमेंट है, कैंची है, और तरह तरह का यूज़ में लिया जाता है। वैसे पढ़ लीजिएगा तो ज़्यादा समझ में आएगा। अब आता है नेक्स्ट स्टेप, इसका जो यूज़ है पकड़ने के लिए, टिश्यू को पकड़ने के लिए किया जाता है। न अगला है फोर्सेप्स, ये भी है जिसका यूज़ की पकड़ने के लिए, टिश्यू को होल्डिंग करने के लिए पकड़ यूज़ यूज़ किया जाता है। इन दोनों में अंतर यही है कि ये प्लेन है और ये वाला जो है इसमें थोड़ा सा ये बना हुआ है कुछ, तो ऐसा ही कुछ होता है। अब नेक्स्ट जो है कोचर फोर्सेप, इसका जो यूज़ है किसी प्रकार का होल्डिंग करना हो टिश्यूज़ को, हैवी टिश्यूज़ को पकड़ना हो तो उसके लिए इसका यूज़ किया जाता है, तो ऐसा कोचर फोर्सेप के नाम से आता है। और अगला जो है रेंडल फोर्सेप, इसका जो यूज़ है वो भी ग्रेस्पिंग स्टोन फॉर पॉलिप्स के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे पथरी हो गया, पीत पथरी या फिर किसी प्रकार का चीज़ है उसको पकड़ने के लिए इसका यूज़ किया जाता है सर्जरी के दौरान, ऐसा कुछ होता है। अब आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है डिसजर्डिन फोर्सेप, जिसका यूजेस जो है बहुत सारे चीज़ों में कोलेसिस्टेक्टोमी या फिर पित्ताशय से जुड़ी समस्याएं समस्याएं हो गई हैं, स्टोन है उसको पकड़ने का भी ये भी काम करता है। अब जो नेक है बैक फोर्सेप, जिसका यूज़ है ग्रेस्पिंग यूट्रस फैलोपियन ट्यूब या फिर ओवरीज, अपेंडिक्स, सभी चीज़ों को ये होल्ड करने का काम करता है, पकड़ने का काम करता है, तो ये सब चीज़ों में इसका यूज़ किया जाता है। अब आते हैं एलिस फोर्सेप, इसका भी यूज़ है जो कि टिश्यूज़ को पकड़ने के लिए किया जाता है। बहुत सारा चीज़ है जिसको बहुत सारे चीज़ों में यूज़ किया जाता है। वैसे यूजेस तो आप एक कैंची है जिससे कुछ भी उठा सकते हैं, कुछ भी पकड़ सकते हैं, खींच सकते हैं, जैसा जैसा यूज है उसके लिए इसको यूज़ किया जाता है। हम कॉमन चीज़ों को बता रहे हैं, वैसा नहीं है कि आप इसी से पकड़ के टिश्यू को खींच सकते हैं, आप इससे नहीं खींच सकते हैं। हो सकता है कोई ऑर्गन है जिसको डैमेज नहीं करना हो तो यहाँ पे ये डैमेज हो जाएगा ये पकड़ने के बाद, तो नहीं करना हो तो हो सकता है इससे भी खींच सकते हैं। तो ऐसा जो भी आपको अच्छा लगता है उससे काम किया जाता है इसमें।
अब आते हैं मेटजेम्बम सीजर्स, इसका जो यूजेज है ये भी बहुत सारे यूजेज में कट कट के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि किसी प्रकार का ऑर्गन को कट करना है तो उसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। अब आता है नेक्स्ट बैंडेज सीजर, इसको काम किया जाता है बैंडेज को काटने के लिए, रुआ हुआ को काटने के लिए यूज़ किया जाता है। वैसे टिश्यू नहीं कटेगा इससे, यहाँ पे लिखा हुआ है उसको पढ़ लीजिएगा। अब जो नेक्स्ट है स्ट्रेट मायो सीजर, इसका जो यूज़ है लंबा होता है ये स्ट्रेट मतलब कि लंबा, और इसका कटिंग के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे सूचर को काटना हो या टाँका जिसको बोलते हैं उसको काटना हो तो इसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। वैसे काट तो कुछ भी सकते हैं, इसे बैंडेज भी काट सकते हैं, रुई भी काट सकते हैं, टाँका भी काट सकते हैं, ज़रूरी थोड़ी है कि इसी से कटेगा <laughs> सिर्फ, तो ऐसा नहीं है, आप इसको जिस चीज़ों में है उसमें यूज़ कर सकते हैं अच्छा से। ये जो है ये हैवी टिश्यू को काटने के लिए इसको यूज़ किया जाता है, इसका नाम है कर्व्ड मायो सीजर, बहुत अच्छा काम करता है। तो आई होप कि दोस्तों आपको समझ में आया होगा। इसका PDF लेने के लिए आप